हाई गाईज वालकूम बैक आप सभी का अपने चैनल पे बहुत ज़्यादा स्वागत है तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे iOS 17 में Apple ने एक निया AirDrop का सिस्टम एड़ करा है योकि है AirDrop 2 आप गोल सकते हो 2.0 या NameDrop तो आप सभी को करना का कि अपने iPhones को पास मेरेकर आना है और Automatically आपके जोनों डिवाइसेज जो होंगे वो अपने Contacts को शेयर करेंगे और इसे के साथ आप अपने फोटोस वीडियोस भी शेयर कर सकते हो अपने iPhones में जो currently iOS 17 के उपर रन करते हैं बट आपको यहाँ पर condition यह रहेगी कि आपको अपने डिवाइसेज को iOS 17 के उपडेट करना पड़ेगा तो सबसे पहले इस option को इनेबल करने के लिए दुरों आइफोन की सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ पर General के उपर टैप करन करना है और यहाँ पर आपको airdrop का option देखने को मिलेगा airdrop के option के उपर आपने add करना है और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा bring devices together यह जो option है on रहेगा तभी आप अपने name drop के और photos और videos को शेयर कर सकोगे तो सबसे पहले तो आपको इन दोनों options को दोनों डिवाइसेज म on करना है general पर tap करके आपको airdrop की उपर tap करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो अभी अभी यहाँ पर आपको animation देखने को मिले होगी अपने iPhone में आपको कैसे इसे use करना है जब आप इन दोना options को enable कर देते हो अब आपको simply यहाँ पर अपनी photos को open करना है जैसे कि मान लो कि मैं इस photo को share करना चाता हूँ इस फ़ले iPhone में इस फ़ले iPhone में तो share के button की उपर आपको tap करना है airdrop की option की उपर tap करो और यहाँ पर अपने device को अपने पास में ले कर जाना है कुछ इस तरह से आपको यहाँ पर tap करना है और आपका device यहाँ पर share करेगा automatically आपकी photo को accept के उपर tap करो और यहाँ पर आपका जो photo होगा वो यहाँ पर share हो चुका है कुछ इस तरह से आप देख सकते हो इस तरह से आप अपने iPhone में इन photos और वीडियो को एक नए तरीके से share कर सकते हो airdrop के feature को यूज़ करके iOS 17 में आप यहाँ से contact free share कर सकते हो बस आपको यहाँ पर अपने devices को हाथ में लेकर आना है दुनों devices को और यहाँ पर आपको tap करना है और automatically आपके device में एक animation run होगा कुछ इस तरह का animation होने वाला है तो इस तरह से आप अपने contacts को भी share कर सकते हो तो कैसा लगा आपको यह feature airdrop का iOS 17 में comments में ज़रूर बताना तो मलते हैं guys अगली वीडियो में so thanks for watching